नमस्कार मेरे मित्रों, जीवन एक अलग प्रकार से जीने का अनुभव देता है। उस अनुभव के अनुरूप ही हम अपने कार्यों को सुचारू ढंग से चलाते हैं। इसी प्रकार जीवन में हर व्यक्ति का जो समय और काल होता है, वो पहले से निर्धारित है। उसमें संशोधन ईश्वर द्वारा होता है और वो भी आपके कर्मों पर होता है। तो जब हम किसी के कुंडली का अध्ययन करते हैं तो हम इस पर विचार करते हैं कि उसका विश्लेषण विशेष रूप से हो। जैसे हर कुंडली में सभी व्यक्ति का काल पुरुष की कुंडली के अनुसार अलग अलग लग्न होता है और जिस प्रकार का व्यक्ति का लग्न होता है, उसी अनुसार उसकी ज़िंदगी की जीवन शैली बदलती और बनती है। अलग अलग जगहों पर अलग अलग स्थानों पर अलग अलग माध्यमों से हम जब किसी कुंडली का विश्लेषण करते हैं तो हम देख पाते हैं कि उसमें कितना हम किसी के जीवन को संरक्षित कर सकते हैं। हम उस कुंडली के अनुरूप हर व्यक्ति के जीवन में उसकी सादगी और उसकी कुशलता पर हम प्रकाश डालते हैं। जब हम किसी की कुंडली का विश्लेषण कर रहे होते हैं तो यह आवश्यक है कि हम पूर्ण रूप से उसको संतुष्ट करें। संतुष्ट हम तभी कर पाते हैं जब हम उसके बरहो भाव पर गहन अध्ययन करते हैं। तो मैं आगे प्रयास करूँगा कि आपको कुछ बता पाऊँ, क्योंकि ये विधा सीखने का है और मैं अभी भी इसमें रोज कुछ न कुछ सीखता हूँ। इस संसार में बहुत से उन्नतशील, प्रगतिशील विद्वान हैं, योग्य विद्वान हैं, जिनको हमसे बहुत ज़्यादा ज्ञान है, उनसे बहुत कुछ सीखने को मिलता है। तो हम आगे इस पर विश्लेषण देंगे और उन बारहों भाव पर अलग अलग माध्यमों से आपको बताएँगे और इसका आपको लाभ देने का प्रयास करेंगे और आशा करेंगे कि अगर हम कहीं त्रुटि बस, खेद बस कुछ गलत कहते हैं तो आप उसका संशोधन करेंगे और हमारा सहयोग करेंगे, हमें भी कुछ न कुछ सिखाएँगे। तो आइए हम सब कुछ न कुछ नया सीखने का प्रयत्न करें और फिर जब हम आपके समक्ष आएँगे तो कोई ना कोई विषय लेके आएँगे। इन बरहों भावों का विषय भी होगा, किसी के कुंडली का विषय होगा, किसी के कुंडली का विश्लेषण होगा और उसके अनुरूप हम ये प्रयास करेंगे कि आपको अच्छी चीज़ें जानकारी मिले और अगर जीवन में कुछ कठिनाइयाँ आ रही हैं तो हमारे ज्योतिष विधा में हमारे मुनियों ने, हमारे ऋषियों ने, हमारे पूर्वजों ने बहुत से ऐसे ऐसे तरीके बताए हैं, ऐसे ऐसे उदाहरण दिए हैं जिसके माध्यम से हम अपने जीवन को और सरल और सुगम बना पाते हैं। तो उस माध्यमों का भी, की भी हम चर्चा करेंगे और जानेंगे कि हम कैसे अपने जीवन को सरल बना सकते हैं, सुगम बना सकते हैं और उसके अनुरूप हम ईश्वर की आराधना करके ईश्वर से बहुत कुछ प्राप्त कर सकते हैं। लोग बहुत कुछ बताते हैं, बहुत कुछ जानकारियाँ देते हैं, हैं भी उन, उससे लाभ भी होता है। तो सूक्ष्म तरीके से, बृहद तरीके से अगर हमें सही प्रमाण मिल जाए, सही गणना हो, सही विश्लेषण हो, तो मैं ये समझ पाता हूँ कि आपका भाग्य बदला जा सकता है। तो जय श्री राम।